क्या आप शॉल बनाने की सोच रहे हैं? और वो भी आसान और बहुत खूबसूरत। तो ये वीडियो आपके लिए है। आइए दोस्तों, देखते हैं ये सुंदर सी शॉल बनाने में एकदम फटाफट बनने वाली कैसे बनी है।
ये design काफ़ी ढीला बुना गया है, तो ये बहुत ही अच्छा लुक आ रहा है इसका। आप इसको इस तरह से पहनेंगे तो ये गले में सॉफ्ट और मफलर जैसा भी हो जाएगा। खोलकर पहनेंगे तो स्टोल जैसा है, साइड शॉल जैसा है। ये इसकी उल्टी तरफ रिवर्स साइड जो है वो भी बहुत सुंदर दिखाई दे रही है। ये दोनों साइड्स एक जैसी नहीं है, लेकिन काफ़ी सुंदर हैं दोनों ही तरफ। इसका ये वाला जो design है इसका वीडियो हम बना चुके हैं पहले, उसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। अगर आप इस तरह का design डालना चाहते हैं तो आप नीचे डाल सकते हैं। ये कोई ज़रूरी भी नहीं है, आप सिर्फ इस एक design से ही मफलर या शॉल, स्टोल कुछ भी बना सकते हैं। इसकी जो ये किनारी है, ये किनारी का वीडियो भी हम बना चुके हैं कि ये सुंदर सी किनारी कैसे बनाई जाए। इसमें ये देखिए, यहाँ भी धारी दिखाई दे रही है, यहाँ भी धारी दिखाई दे रही है, यहाँ भी। तो ये मैं आपको अभी यहाँ भी बताती हूँ, ये किनारी और ये बुनाई, दो चीज़ मैं आपको बताऊंगी। इसमें 100 के आसपास फंदे रखे गए हैं, 106 के करीब। बाकी आप अपने साइज़ के हिसाब से देख सकते हैं, समझ सकते हैं। 23 इंच के करीब इसकी चौड़ाई आ रही है। ये चौड़ाई तो बहुत ही फ्लेक्सिबल है, आप खींच के नापेंगे बढ़ जाएगी, ऐसे छोटा करेंगे छोटी हो जाएगी। और 70 इंच के करीब इसकी लंबाई है। झालर अलग से लगाई गई है। झालर कैसे लगाएं इसका वीडियो भी आप देख सकते हैं, उसका लिंक भी हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। ये किनारी दो line ka design है, ऐसा हम कह सकते हैं। देखिए ये रो वन हुई इसकी। पहला फंदा हम सीधा बुन रहे हैं, ऊन अंदर की तरफ लाए, दूसरे फंदे को स्लिप कराया, बिना बुने हुए उतारा, ऊन बाहर की तरफ ले गए और तीसरे फंदे को सीधा बुना। तीन फंदों की ये साइड की किनारी है। अब इसके बाद हमने बीच में जो हमारे फंदे थे उनको हमने उल्टा उल्टा रखा है अभी आसानी के लिए, तो इनको हम उल्टा उल्टा बुन रहे हैं। बहुत ही आसान ये किनारी है, आप एक बार समझ लेंगे तो आप आसानी से इस तरह की किनारी मफलर और शॉल में बना सकते हैं। तीन तीन फंदे दोनों तरफ किनारी के लिए लिए गए हैं।
और ये राइट साइड हो गई, ये लेफ्ट साइड है। उल्टी तरफ हम आए, पहले फंदे को बुना, ऊन अंदर की तरफ लाए, इसको बिना बुने उतारा, ऊन बाहर की तरफ ले गए और इसको भी सीधा बुन दिया। इस तरह से ये हमारी पहली सलाई इस किनारी की जो है वो पूरी हुई। अब जो दूसरी साइड है इसकी, आप यहाँ देखिए, ये वाला फंदा हमारा बुना हुआ दिखाई दे रहा है और ये हमारे बिना बुने हुए उल्टे जैसे हैं। तो जो ये उल्टे जैसे हैं इनको हम स्लिप करा रहे हैं, बिना बुने उतार रहे हैं, ऊन पीछे ले जा रहे हैं, इसको सीधा बुना, ऊन आगे लाए और इसको स्लिप कराया। ये ऊन आगे इसलिए लाई जाती है कि जो पीछे हमारा ये जो धारी आ रही है, ये जो लाइन जा रही है वो सीधी रहे, साफ रहे, उसमें कोई रुकावट ना आए, बस इसीलिए ये आगे पीछे ऊन को करा जाता है। अब इसके बाद ये बीच के जो फंदे हैं इनको हम पूरा उल्टा बुन रहे हैं। लेफ्ट साइड उल्टी तरफ हम आए, पहले फंदे को बिना बुने हुए उतारा, स्लिप कराया। इसमें सलाई ऐसे डालते हैं जैसे उल्टा बुनने के लिए डाल रहे हैं और बिना बुने हुए उतार लिया, ऊन पीछे ले गए, बीच वाले फंदे को सीधा बुना, ऊन फिर से अंदर लाए, इसको स्लिप कराया और अब बाहर हम ऊन ले गए। एक बार मैं फिर से इधर और दिखा देती हूँ शुरुआत करके। ये देखिए, ये हमने सीधा बुना, ऊन अंदर लाए, इसको स्लिप कराया, ऊन बाहर ले गए, इसको बुना। तो अगर इसको हम देखें समझें तो ये दिखाई देता है कि ये हमारी सीधे फंदे बुने जा रहे हैं, ये दो फंदे सीधे बुने जा रहे हैं, दोनों तरफ बुन दिए, और यहाँ पर ये दिखाई दे रहा है कि बीच वाला फंदा बुना जा रहा है। तो बेहद ही आसान है, आप आसानी से थोड़ी सी प्रैक्टिस करेंगे समझ में आ जाएगा। अब ये जो बुनाई है इसके लिए हमको दो के गुणा से जमा किनारे के फंदे, अगर हम इस तरह की किनारी बना रहे हैं तो छह फंदे हमको वो लेने हैं और दो के गुणा से लेने हैं। अगर आप किनारी नहीं बना रहे हैं तो आप दो के गुणा से ही फंदे ले सकते हैं। तो हमने दो के गुणा से फंदे लिए और हम उल्टी तरफ से ये बुनाई शुरू होगी। जब आप बुनाई शुरू करेंगे तो आप बीच में शुरुआत में दो सलाई आप जो भी शुरू कर रहे हैं वहाँ दो सलाई उल्टी बुन सकते हैं। और अब मैं आपको दिखा रही हूँ कि रो वन पहली सलाई डिज़ाइन की जो है वो क्या है। छः नंबर की सलाई ली है, थोड़ी मोटी सलाइयों पर बुनना है। पहली सलाई पूरी उल्टी बुनी जाएगी। फोर रो repeat pattern है ये, चार सलाइयों का design है। Design बहुत ही आसान है, एकदम हर कोई इसको बना सकता है। यहाँ पर हमने किनारे पर कुछ नहीं डाला है जिससे कि कोई कंफ्यूजन ना हो, सिर्फ हम बुनाई आपको डालकर दिखा रहे हैं। दूसरी सलाई फिर से पूरी उल्टी बुनी जाएगी।
सेकंड रो, ये हमने पूरी पर्ल रो है, ये हमारी पूरी उल्टी बुनी हमने। अब हम तीसरी थर्ड रो पर आ गए, तीसरी सिलाई वो भी पूरी उल्टी बुनी जाएगी। देखिए चार सिलाइयों का डिज़ाइन है और तीन सिलाई एकदम उल्टी उल्टी बुनी है। कितना आसान ये डिज़ाइन है, चौथी सिलाई भी बहुत ही आसान है। आशा है आपने sarada knitting channel को सब्सक्राइब कर रखा होगा, मित्रों के साथ शेयर भी करें। आप सबके सहयोग से हमारा चैनल अच्छा चल रहा है और हमें भी और अच्छे वीडियो बनाने की प्रेरणा मिलती है। तीन सिलाई हमने उल्टी उल्टी बुन ली है। अब हम फोर्थ रो चौथी सिलाई पर आए हैं, जिस पर कि ये डिज़ाइन का मेन काम होना है। पहला फंदा स्लिप कराया, ऊन अंदर की तरफ है, इसको यहाँ पर शुरुआत में थोड़ा सा दबाना है, मैं बताती हूँ। अगला फंदा सीधा बुना, इसको हमने थोड़ा देखिए ऐसे कर रखा है, यहीं पे ये है, तीन फंदे हो गए हैं। स्लिप कराए हुए फंदे को बुने हुए फंदे के ऊपर से उतारना है बस। इसके बाद तो फिर आसान है। ऊन अंदर की तरफ लाए, एक फंदा स्लिप कराया,
अगले फंदे को सीधा बुना।
और स्लिप कराए हुए फंदे को बुने हुए फंदे के ऊपर से उतार दिया। ऊन अंदर की तरफ, ये फंदा स्लिप कराया, एक फंदा सीधा बुना, स्लिप कराए हुए फंदे को, ये दिखाई देता है। ऊन अंदर की तरफ, एक स्लिप कराया, एक बुना। जो हम ये ऊन अंदर की तरफ लाते हैं, इससे ये हमारा एक फंदा बढ़ता है। यहीं पर हम एक फंदा बढ़ा रहे हैं और एक फंदा घटा रहे हैं। इस तरह से इसको उतार दिया। बस ये हमारी बुनाई की मेन सिलाई हो गई। बताइए अच्छा है ना, आसान है ना? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको ये डिज़ाइन कैसा लगा। इस तरह से ये हम फोर्थ रो चौथी सिलाई पूरी करेंगे। आप किनारे के तीन तीन फंदे लेकर ज़रूर किनारी भी बनाइएगा। बस अब हम फिर से रो वन पहली सिलाई पूरी उल्टी बुन रहे हैं। इस तरह से ये चार सिलाइयों का डिज़ाइन दोहराया जाएगा। आशा है ये डिज़ाइन आपको अच्छा लगा होगा और आप ज़रूर स्टोल, शॉल या मफलर बनाएंगे। sarada knitting channel को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, मित्रों के साथ शेयर भी ज़रूर करें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।